यहां हिंदु धर्म में 33 करोड देवी देवताओं को पूजा जाता है इस देश में बहुत सारे मंदिर और मस्जिद भी आपको देखने को मिल जाएंगे सभी का अपना अलग महत होता है हर दिन यहां किसी ना किसी भगवान या देवी की पूजा की जाती है अगर आपको भगवान के प्रती आस्था देखनी हैं तो आप हिंदुस्थान में देखें आज हम आपको बताते हैं ग्यान की देवी मा सरस्वती के बारे में ये तो आप जानते ही होंगे कि दिवाली पर मा सरस्वती की भी पूजा की जाती है इस देवाली भी माता सरस्वती काफी ज़ादा प्रसंद हुई हैं इसी के चलते अब इंदोराशी का कल्यान माता करने वाली हैं जो लोग पढ़ाई लिखाई कर रही हैं उनको शिक्षा के छेतर में काफी ज़ादा तरक्की होने के चांस बन रही हैं माता की कृपा से समाज म अब अपना नाम रोशन करेंगे जो लोग पढ़ाई लिखाई कर रही हैं अब उनका उध्धार माता सरस्वती कर रही हैं माता सरस्वती की करपा से इनका आने वाला समय बहुत ही अच्छा होने वाला है अगर आप किसी नए काम को करने की सोच रही हैं तो जरूर करें आपको बहुत से लाब भी प्राप्त होंगे माता की विशेश कृपा आपके उपर बनी रहेगी आपके घर में मालक्षमी की भी कृपा होगी साथी अचानक से धन लाब भी होगा माता सरस्वती आपके जीवन में अब काफी कुछ बदलने जा रही है इसलिए मासरस्वती की आप सच्चे मन से पूजा करेंगे तो आपको लाब हुगा, साथी माता का आशिरबाद आपके सर पर हुगा किसी भी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है बहुत ज़्यादा धन आने के योग भी दिखा रहा है मा सरस्वती के आशिरबाद से आप किसी भी पड़ाई लिखाई के छेतर में अवल दर्जे पर अपने आपको साबित करके दिखाओगे साथ ही अगर आप कोई भी कॉम्प्टिशन कर रही हैं तो इस दिवाली आप मा सरस्वती का सच्चे मन से दीदार करें मा सरस्वती की सच्चे मन से पूजा करें तो माता आपको मन चाहा वर्दान देंगी साथ ही आपको अपनी सफलताओं में भी बहुत कुछ अलग करने के लिए माता आपको आशिरबाद देंगी इसी के चलते आप अपने जीवन में काफी कुछ अलग कर पाएंगे साथ ही मा सरस्वती के आशिरबाद से आपका जीवन भी धनधान और सुख स्रमद्धी से भरा चला जाएगा आई आपको बताते हैं आखिर कौन सी है वो राशियां वो राशी हैं मेश और कन्या राशी एक्स्ट नाइन वक्ति सायगर से आकाश की रिपॉर्ट